आओ बाई दोस्तो आज मैं आपको लेकर चलता मूर्गी फारम में चलो फर नमस्कार दोस्तो मैं निरंजन आपका स्वागत करता हूँ और आज मैं आपको दिखा रहा हूँ किस प्रकार से मुर्की फारम में अंडो से चुझे और फिर चुझो से व्यावसाई किया जाता है ये देखे अंडे यहां रखे इन में प्राक्रतिक रूप से टेंपरेचर नए देखर के क्रतिम रूप से टेंपरेचर बढ़ा के अंडो को सिकाई करते हैं और फिर उनमें चुझे जब निकलने लगते हैं तो फिर उनका व्यावसाई टारंब होता है ये देखे चुझे निकल चुके हैं और इसी तरीके से इसका आगे आगे क्रमबद रूप से मैंने आपको वीडियो में दिखाना है तो आप इसको देखेगा और समझेगा हमारे देश में बहुत सारे किसान मुर्गी फारम करते हैं और कुछ लोगों के मन में हाइटेक टेकनिक से मुर्गी फारम चलाने का आइडिया होता है तो आप इस वीडियो को देख करके बहुत सारे किसान वीर नए फार माउस बना सकते हैं जिनमें नई टेक्निक को आप अपना सकते हैं आगे हम दिखाने वाले हैं आपको किस प्रकार से इनको आटोमेटिक रूप से ही सारे काम करवा दिये जाते हैं चाहें इनकी पेकिंग करनी हो चाहें इनके अंडे निकालने हो या फिर इनकी जो वेस्ट होता है जिसे हम बींट बोलते हैं उसको अगर बाहर निकालना है गंदगी से अलग करना है तो वो कैसे होता है हमारे यहाँ पे उसी में बींट होती है उसी में चारा होता है और वहाँ पे यह डबा रखा होता है खाने का बानी का तो यह हमारे बहुती कम थोड़ा हाइटेक नहीं है इसको हम हाइटेक नहीं ब ये नीचे से इसके रॉलर लगा रहता है तो ये जिसे जिसे घूमता तो सारी बीठें सारा कच्रा नीचे आ जाता है और ये नीचे जो घूमने वाला इससे सीधा इसमें निकल करके जाता है ट्रक में और इनकी जब पेकिंग करनी होती है मुर्गियों की तो उन मुर्गियों में सेल कर दिया जाता है अब देखिए ये मुर्गियों को भरने की मसीन मुर्गियों को किस तरीके से भरते है और किस तरीके से उनको फिर पेकिंग करके एक सहर से दूसरे सहर बेजने को भेज़ देते हैं ये देखिए ये मसीन इनको अपने आप खीच रही है और ये अपने आप पेकिंग हो रहे हमारे यहां मुंडिया या पंजे पकड़ के हम उसको भड़ते हैं तो ये इनको हाइटेक बना देता है इन चीजों के मामले में और ये तुरंट सीदे केरेट में आई और ये ट्रक से ट्रक डारेक्ट ट्रांसपर होते जाते हैं और आगे चले जाते हैं अभी जो फर्स आप देख रहे हो ये एक बहुत बड़ा खौल है और इसमें अब डाला जाएगा मसिन के दोरा नीचे की तरफ कच्रा ताकि मुर्गियां है वो जमीन पे आराम से रह सके उनके लिए नीचे गर्माट बनी रहे ये देखें दोनों ट्रक्टर टाइप के लगे होते हैं या ट्रक टाइप के कुछ भी कह लीजिए आप इनके उपर से ये सारा का सारा सामान सीधा ही निकल के जमीन पे आता है फिर यहां पे चुजों को छोड़ दिया जाता है और फिर व्यावसाई आगे बढ़ता है आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं किसान मेरों के लिए हमने बहुत सारे वीडियो इस चैनल पे लगाएं होएं जो वीडियो की तक्रीक है उसे जरूर देखें चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को जरूर दबाएं धन्यवाद दोस्तों जाहिए